शाम का टाइम था और बच्चों को मन किया डोसा खाने का। तो अब डोसे बनाने में तो समय लगता है, फर्मेंट करना पड़ता है डोसे को, इसके लिए आलू का मसाला बनाना पड़ता है, बॉईल करना होता है आलू को। तो अब फरमाइश तो हो गई है डोसे बनाने के लिए, अब इतनी जल्दी डोसा बनेगा कैसे? तो आज मैं ऐसे डोसे की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। उसे ना ही फर्मेंट करना होगा और ना ज़्यादा इसे बनाने में कोई तामझाम, और साथ ही साथ ना कोई इसके लिए आलू का मसाला बनाना पड़ेगा, कोई झंझट ही नहीं है इसे बनाने में। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले डोसे के लिए पहले एक यमी सी चटनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। चटनी बनाने की तैयारी पहले इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सारी चीज़ों को पहले ही हमें रोस्ट करना होगा, फिर उसे ठंडा भी करना होगा। तो इसके लिए गैस पर चढ़ा एक पैन या कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। इस ऑयल में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून उड़द दाल। उड़द दाल को डालने से पहले इसे अच्छे से सूती कपड़े से अच्छे से पोंछ कर ही डाल दीजिए। साथ ही डाल दिया है एक टेबलस्पून चने की दाल और दो टेबलस्पून भर के मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है और सभी को मिक्स करके मीडियम फ्लेम पर इसे हम भून लेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून साबुत धनिया और इसी के साथ एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल, दो सूखी लाल मिर्च। ये बहुत ज़्यादा तीखी है इसलिए दो ही लिए, आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। चार से पाँच कली लहसुन की इसे भी इसमें ऐड कर देंगे और अब इसे सभी के साथ मिक्स करके फिर से भून लेना है। इसे भूल गई थी डालना, ये मेरे पास थोड़े से फ्रेश नारियल है तो इसे भी डाल दिया। इसके जगह आप ड्राई कोकोनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ना भी हो तो भी पूरी तरह से आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इन सभी को हमने भून लिया है, बस अब गैस को ऑफ करते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं और अब डोसे बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो एक कप या कटोरी को भी मेजर कर ले और उसी कप या कटोरी से दो कप हमने यहाँ पर लिया है चावल का आटा। चावल का आटा आसानी से किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर आपको मिल जाएगी और अगर चावल का आटा नहीं है तो घर में आपके पास जो भी चावल है उसको आप मिक्सी जार में डालकर पीस ले, फाइन पाउडर चावल का तैयार हो जाएगा। अब चावल आटा डालने के बाद उसमें कुछ बेसिक चीज़ें ऐड करेंगे जो घर में ही पड़े होंगे। तो एक मीडियम साइज का प्याज इसे बारीक चॉप करके डाल देना है। एक छोटी सी गाजर को कद्दूकस करके ले लेंगे और दो टेबलस्पून भर के बारीक कटा हुआ हरा धनिया और दो हरी मिर्च ली है फाइन चॉप की हुई। अब इसमें जाएगी वन टीस्पून साबुत जीरा, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है डालना है तो डालें वरना इसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, बस अब कुछ भी इसमें नहीं जाएगा। अब सभी को पहले ड्राई मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें हमें पानी ऐड करना है। तो दो कप हमने चावल का आटा लिया है तो पानी जाएगा इसका डबल, चार कप। तो पहले हम दो कप पानी इसमें ऐड करेंगे और इसे पहले हम मिक्स कर लेते हैं। सारा पानी एक साथ डालने से लम्स पड़ जाते हैं, तो पहले दो कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये मिक्स हो गई है तो दो कप पानी को भी ऐड कर देते हैं।
और इसे मिक्स कर लेते हैं। एकदम रनिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार करना। आप कहोगे कि डोसे का बैटर इतना पतला थोड़े ना होता है, डोसा कैसे बनेगा इसे? तो आगे आप देखते जाइए कि आज हम डोसे को कैसे बनाते हैं। तो आज इस डोसे बैटर में हमें इनो, सोडा, दही कुछ भी नहीं चाहिए होगा, कुछ भी नहीं डालना है। इसी पतले बैटर से आज हम डोसा बनाएंगे। यहाँ थोड़े से कड़ी पत्ता इन्हें भी बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। तो बैटर को मिक्स करके सभी को अच्छे से तैयार कर लिया है। अब यहाँ चटनी की जो सामग्री हमने भून कर रखी थी वो भी अब ठंडा हो गया है पूरी तरीके से। तो इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना है। और ये लिया है दो चम्मच इमली का रस। थोड़े से इमली को मैंने गर्म पानी में भिगो कर रख दिया था। जब इमली फूल गई तो इसका मैंने रस निकाल कर ले लिया है। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीसकर तैयार कर लेंगे। और ये चटनी को हमने पीस लिया है, ये देखिए। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इस चटनी के ऊपर लगाएंगे एक तड़का। तो इसके लिए तड़का पैन में एक टेबल स्पून ऑयल लेंगे, इसमें डाल लेंगे एक टेबल स्पून राई, थोड़ी सी हींग जाएगी इसमें, दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और उसके बाद इसमें हम कड़ी पत्ता को ऐड करेंगे और सभी को मिक्स कर लेंगे। तड़के पैन के हीट से ही कड़ी पत्ता फ्राई हो जाएगी। अगर पहले डाल देते तो कड़ी पत्ते जल जाते। तो अब इस तड़के को हम इस चटनी के ऊपर डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। और ये हमारी बहुत ही चटपटी चटनी बन करके तैयार है। चलिए अब डोसा बना लेते हैं। तो डोसे पैन को अच्छे से गर्म कर लेना है हाई फ्लेम पर, और जब तवा अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके ऊपर डालेंगे कुछ बूंदे ऑयल की और इसे चारों तरफ से फैला देंगे। इसे पोंछना नहीं है ऑयल को और ना ही कोई पानी की छींटे भी लगाने हैं। बस तवे को आप बढ़िया गर्म कर लीजिए। डोसा बैटर डालने से पहले बैटर को पहले अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि चावल का आटा है तो ये नीचे तले में जाके बैठ जाता है और ऊपर से पानी पानी ही रहता है। तो पहले इसे एक बार इस तरह से मिक्स कर लेते हैं और तवारा हमारा एकदम धुआंधार गर्म हो जाए तब इसके ऊपर हम इस साइड से बैटर को इस तरह से पोर करते जाएंगे। साइड से डालते जाइए और फिर ऐसे बीच में अच्छे से बैटर को पोर कर देंगे। और अब इस टाइम फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और इसे पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। जब ये ऊपर से थोड़ा ड्राई दिखने लगेगा तब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल का ब्रश लगा देंगे, जिससे ये एकदम अंदर से भी सिके और एकदम क्रिस्पी बने। और अभी ये पक चुका है। वैसे तो डोसे को एक ही साइड से सेका जाता है, लेकिन अगर आप दूसरी साइड से भी पकाना चाहते हैं डोसे को तो पका सकते हैं सिर्फ एक मिनट के लिए। तो दूसरी तरफ से भी मैंने इसे एक मिनट के लिए ही पकाया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और फिर से वही सेम प्रोसेस करेंगे। तवे पर ऑयल से ग्रीस कर ले और अच्छे से तवे को गर्म कर ले। तब इसमें हम बैटर को चारों तरफ से इस तरह से डाल देंगे। जितना डोसा आपको बनाना है उतना ही बना ले, बाकी के बैटर आप एक दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं।
तो देखिए डोसा कितने बढ़िया से सिका हुआ है, बहुत ही क्रिस्पी डोसे बने हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है खाने में। तो आप भी एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ट्राई करने के बाद कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपके डोसे बने कैसे हैं और खाने में कैसा लगा।